Hello friends, welcome back to study with tiwari channel. तो कैसे हो आप सब? तो बच्चों, इस वीडियो में हम आज अविकारी या अव्यय शब्द के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि नाम से आपको विदित है, इसमें लिखा हुआ है अविकारी। ए माने नहीं और बेकार मतलब बेकार होना, बेकार उत्पन्न होना। और ए माने नहीं और व्यय माने खर्च, जो कभी भी क्या नहीं हो, खर्च नहीं हो, वो होगा अव्यय। तो इसकी डेफिनेशन क्या होगी? वे शब्द जिनका रूप लिंग, वचन, कारक या काल के अनुसार परिवर्तित नहीं होता है, अविकारी अव्यय शब्द कहलाते हैं। तो मैंने आपको जब संज्ञा प्रकरण पढ़ाया था उसमें बताया था कि दो शब्द होते हैं, एक तो विकारी और अविकारी। विकारी वे होते हैं जिनमें लिंग, वचन, कारक व काल के अनुसार लिंग परिवर्तन हो जाए, सॉरी काल के अनुसार परिवर्तित हो जाएं वो, और जिनमें परिवर्तन नहीं हो वो होते हैं अविकारी या अव्यय शब्द। जैसे फॉर एग्जाम्पल इसमें ये दे रखा है, धीरे धीरे हुआ, अचानक, बाहर, भीतर, ऊपर, अभी, पहले, सामने, इसलिए, ओहो, वाह आदि। आदि नहीं होगा, इत्यादि होगा, क्योंकि एक से एक से अधिक आए तो आदि और दो या दो से अधिक आए तो इत्यादि का प्रयोग किया जाता है। शायद आपको पता होगा, नहीं पता तो मैंने आपको बता दिया है। तो बच्चों आपको समझ आ गया। तो इस स्लाइड में से क्वेश्चन बनेगा वो यही बनेगा, अविकारी अव्यय किसे कहते हैं, कोई दो उदाहरण दीजिए। तो मैं आपको वाक्यांश के रूप में आपको उदाहरण बताती हूँ इसके। इसमें आगे हम देखते हैं, जैसे देखो मैंने आपको जैसा कि डेफिनेशन में बताया था कि रूप, लिंग, वचन, कारक और काल के अनुसार परिवर्तित नहीं होता। जैसे मैंने आपको बताया धीरे धीरे इसका एक एग्जाम्पल है, तो उसको वाक्य में कैसे प्रयोग कर सकते हैं कि इनका रूप परिवर्तन कैसे नहीं होता। जैसे मनीष धीरे धीरे बोलता है, मनीषा धीरे धीरे बोलती है। <clears throat> तो समझ आया आपको, इन मनीष तो हुआ पुल्लिंग और मनीषा हुई स्त्रीलिंग। तो यदि संज्ञा शब्द हो, संज्ञा शब्द है मनीष और मनीषा, तो ये दोनों चेंज हो गए। जैसे मनीष बोलता है, मनीषा बोलती है, लेकिन इसमें आया हुआ, इसमें क्रिया की विशेषता बताई जा रही है। कैसे बोलता है? धीरे धीरे। कैसे बोलती है? धीरे धीरे। धीरे धीरे वर्ड में आपको कोई कन-, कोई परिवर्तन होता हुआ दिखाई दिया? स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, फिर भी दिखाई दिया? नहीं दिया ना। तो यही होते हैं जो अविकारी, जिनका में कभी भी विकार उत्पन्न नहीं होता है। और भी है, कछुआ धीरे धीरे चलता है, कछुए बहुवचन बना लिया मैंने, फिर भी धीरे धीरे शब्द आ रहा है, ना कि धीरो धीरो आ जाए बहुवचन को देख करके नहीं होगा ऐसा, क्योंकि इनमें रूप परिवर्तन होता ही नहीं है। लिंग, वचन, कारक, काल के अनुसार इनके रूप में परिवर्तन नहीं होता है। ये आपको अपने माइंड में रखना है बच्चों। राम धीरे धीरे खेलता है, धीरे धीरे बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। देखो मैंने इतने सारे एग्जाम्पल आपके सामने रखे हैं, इनमें एक भी वर्ड ऐसा है जहाँ पर धीरे धीरे का धीरों धीरों या धीरे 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 तो होगा, धीरों धीरों या और भी कुछ बना लिया जाए, ऐसा नहीं बनाया जा सकता इसमें। अगला है, राम के द्वारा धीरे धीरे लिखा गया है। तो सब में धीरे धीरे देखो मैंने अंडरलाइन भी किया है गोला, इसमें कोई भी रूप परिवर्तन नहीं हुआ। I hope आपको समझ आया होगा कि इन्हें हम अव्यय या अव्ययकारी शब्द क्यों कहते हैं। आगे इसमें देखते हैं बच्चों अव्ययकारी या अव्यय के भेद। मूल रूप से अव्ययकारी अव्यय के चार भेद होते हैं। तो आपसे पूछा जाए कि मूल रूप से अव्ययकारी या अव्यय के चार भेद होते हैं, लेकिन नीचे दिया हुआ है विशेष करके आप इससे ध्यान से देखें, अव्ययकारी या अव्यय का गौण रूप से पांचवा भेद निपात भी होता है। निपात जहां वाक्य में जोर डाला जाए कि इसको करना ही है, वो होता है। तो मूल रूप से अव्ययकारी अव्यय के चार भेद होते हैं। पहला होता है क्रिया विशेषण, दूसरा होता है बच्चों संबंध बोधक, तीसरा होता है बच्चों समुच्चय बोधक और चौथा होता है बच्चों विस्मयादि बोधक। तो आपसे पूछा जाए कि मूल रूप से अव्ययकारी अव्यय के कितने भेद हैं, तो चार, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। और गौण रूप से कौन सा माना जाएगा? पांचवा भेद निपात को माना जाएगा। I hope clear हो गया होगा। इसमें फिर हम बच्चों एक को मैं आपको डेफिनेशन के साथ समझाती हूँ और विद एग्जाम्पल। क्रिया विशेषण होता क्या है, तो जैसा कि नाम से स्पष्ट है, इसमें क्रिया का विशेषता बताई जाएगी कि क्रिया क्या कार्य करती है। बे अव्यय शब्द जो किसी क्रिया के पूर्ण पूर्व प्रयुक्त होकर, बच्चों माफ करना पूर्ण नहीं है ये पूर्व है, पूर्व प्रयुक्त होकर किस क्रिया की विशेषता बताते हैं, क्रिया विशेषण कहलाते हैं। तो बे अव्यय शब्द जो क्रिया के पूर्व प्रयुक्त होंगे, बच्चों ध्यान रखना, कंफ्यूजन करने के लिए आ सकता है, क्रिया के पूर्व प्रयुक्त होकर क्रिया की विशेषता बताते हैं, क्रिया विशेषण कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जल्दी जल्दी चलो, तो इसमें चलने की विशेषता बताई जा रही है। आप देख सकते हैं कि चलना क्या है, क्रिया है, और क्रिया की विशेषता बताई जा रही है कैसे चलना है, जल्दी जल्दी। अगला है धीरे धीरे बोलो, कैसे बोलो, धीरे धीरे बोलो। तुम यहाँ बैठो, कहाँ बैठो, यहाँ बैठो। मोहन अभी आया है, मोहन अभी गया है, तो क्रिया की विशेषता बताई जा रही है, गया है, और कब गया, अभी अभी गया है। अब अगला देखते हैं इसमें बच्चों क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। तो देखो नॉर्मल क्वेश्चन आए, मूल रूप से अव्यय के भेद तो आपको चार बताने हैं। पहला मैंने आपको पढ़ा दिया है बच्चों क्रिया विशेषण, फिर क्रिया विशेषण के भी उपभेद हैं, तो वो कितने होते हैं बच्चों, चार। कौन कौन से, पहला है काल बोधक क्रिया विशेषण। तो बच्चों मैं यहाँ पे आपको संकेत कोड लिखना भूल गई हूँ, जैसे मैंने याद किया था वैसे ही मैं आपको पढ़ाना चाहती हूँ कि यदि आपको काल बोधक क्रिया विशेषण की पहचान करनी है तो आप इसके डैश करके इसमें क्वेश्चन कब से पूछ सकते हो, किससे पूछ सकते हो बच्चों, कब। काल का मतलब है कब।
कब से? स्थान बोधक क्रिया विशेषण। तो स्थान बोधक जो क्रिया विशेषण है, इसमें आप जो क्वेश्चन करोगे वो करोगे कहाँ से, जैसे कहाँ रहता है, वहाँ, यहाँ, इधर, उधर, ऊपर, नीचे, ऐसे आएगा इसमें। तो स्थान बोधक के सामने लिख लेना कहाँ, काल बोधक के सामने लिख लेना कब। अगला है परिमाण बोधक क्रिया विशेषण। तो परिमाण बोधक का मतलब होगा कितना, कितना कम ज़्यादा। तो इसमें इसमें जो संकेत होगा वो क्या होगा बच्चों, कितना। अगला है इसमें रीति बोधक। तो रीति बोधक क्रिया विशेषण के लिए आप किसका डैश लगा करके लिखोगे, रीति बोधक में आएगा बच्चों कैसे, क्या आएगा कैसे। एक बार पुनः रिपीट कर देती हूँ। यदि पूछा जाए कालबोधक क्रिया विशेषण की पहचान कैसे करें तो क्वेश्चन करना है आपको कब से। स्थान बोधक क्रिया विशेषण की पहचान करनी है तो क्वेश्चन करना है कहाँ से। परिमाण बोधक क्रिया विशेषण की पहचान करनी है तो क्वेश्चन करना है कितना से। यदि रीति बोधक क्रिया विशेषण की पहचान करनी है तो क्वेश्चन करना है आपको कैसे, किससे बच्चों, कैसे से। तो आज की ये क्लास थी, I hope आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। तो फीडबैक के रूप में कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना और अपने फ्रेंड्स वगैरह को स्टडी विद तिवारी चैनल को शेयर ज़रूर करना, जिससे कि हमारा जो परिवार है वो बढ़ सके। और यदि आप न्यू सब्सक्राइबर हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बच्चों, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, क्लास अटेंड करिएगा। जितना मटेरियल मैंने पढ़ा था रीट में या बीएसटीसी में, वही मटेरियल मैं आपको दे रही हूँ। आप भी ज़रूर सफल होंगे ऐसी आशा है। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.